Hi everyone, welcome back to my YouTube channel Neesan's study corner. Hope you all are doing good. Today's video is all about world of birds. This is the fourth chapter of science book. Let's discuss it. Discuss करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और मेरी इंस्टाग्राम आईडी भी फॉलो करना। Birds यानी पक्षी। पक्षी बहुत सुंदर होते हैं। आप लोग पक्षी तो देखे होंगे, जैसे sparrow, pigeon, crow, hen, duck. सभी पक्षियों का रंग समान नहीं होता है, उन लोगों का आकार भी अलग-अलग होता है। कोई भूरा होता है, कोई नीला होता है, कोई पीला होता है, कोई हरा या कोई मिक्स रंग के पाए जाते हैं। पक्षियाँ कैसे दिखाई देते हैं? सभी पक्षियों के पूरे शरीर में पंख होते हैं। उनके एक कठोर चोंच, दो नथुने, दो आंख, दो बड़े पंख और दो पैर में पंजे होते हैं। इस पिक्चर से देखो, यह है बीक, यह है आई, यह है ईयर और यह है फीदर्स, यह है विंग और नीचे है टेल, यह है लेग और लेग में ये क्ला मतलब पंजा। How do birds fly? पक्षियाँ कैसे उड़ते हैं? पक्षियों का एक स्वतंत्र तरह के रूप होता है जिससे वो उड़ सकते हैं। पक्षियों का शरीर नाव के आकार का होता है। उनका पंख है, उनके हड्डी खोखले, हल्का और हवा से भरा होता है। पक्षियों के पंख दो तरह के मूवमेंट करता है, अपस्ट्रोक ऊपर की तरफ और डाउन स्ट्रोक नीचे की तरफ। बड़े फीदर्स ऑफ birds, पक्षियों के पंख, उनके पंख अलग-अलग रंग के होते हैं जो पक्षी को ठंड और बारिश से रक्षा करता है। बारिश का एक बूंद शरीर में भी नहीं रहता है। दो तरह का पंख, एक है डाउन फीदर, दूसरा है फ्लाइट फीदर। डाउन फीदर्स पूरे शरीर को ढककर रखता है। ये पंख छोटे, नरम और रोएंदार होते हैं। ये शरीर को गर्म रखता है। जबकि फ्लाइट फीदर्स मतलब उड़ाने वाले पंख, ये पंख उड़ने के लिए सहायक होते हैं। ये उड़ने वाले मांसपेशियों से जुड़ी हुई होती है। ये पंख बड़े सपाट और सख्त होते हैं। ये पक्षियों का उड़ने में मदद करते हैं। पक्षियों का भेद, फ्लाइंग birds. जो पक्षी उड़ सकते हैं उन्हें फ्लाइंग birds कहते हैं। उनका खोखला और हवा से भरा पंख शरीर को हल्का बना देता है। वे उड़कर अपने लिए खाना ढूंढते हैं, शत्रुओं से खुद को रक्षा करते हैं और खराब वेदर से भी अपने को रक्षा करते हैं। Pigeon, parrot, eagle all are flying birds. Next है फ्लाइटलेस birds.
जो पक्षी उड़ नहीं सकते क्योंकि उनका पंख हड्डी छोटी होती है और उनके शरीर भी वजनदार होता है, जैसे कीवी, पेंगुइन, ऑस्ट्रिच, ये सब। बच्चों ये याद रखना, हमिंग बर्ड सबसे छोटा और ऑस्ट्रिच सबसे बड़ा पक्षी होता है। पेंगुइन पक्षी एक अच्छा स्विमर है। नेक्स्ट है एक्वाटिक birds और वाटर birds. कुछ पक्षियाँ पानी के पास रहते हैं, वे पानी से अपना खाना ढूंढ ढूंढ कर खाते हैं। वे पानी में डूबते नहीं क्योंकि उनका ऑयल ग्लैंड होता है। ठीक है, वो कौन कौन सी पक्षियाँ हैं? Heron, flamingo, cranes, all are aquatic birds. Next है ईटिंग हैबिट्स ऑफ birds. पक्षियों का खाद्याभ्यास। पक्षियाँ अपना अपना जाहिर वक्त खाने की खोज में गुजारते हैं। बहुत से पक्षी कीड़े मकोड़े खाते हैं। कुछ पक्षियाँ जैसे ईगल, हक, ओल, ये सब मांसाहारी होते हैं। इन्हें कीमती पक्षी कहते हैं। कुछ पक्षी जैसे पिजन, हमिंग बर्ड शाकाहारी होते हैं, पर क्रो और स्पैरो जैसे पक्षी सर्वभक्षक होते हैं। बीक्स ऑफ birds, पक्षियों का चोंच। बीक मतलब पक्षियों का चोंच होता है, उसे व्हील भी कहते हैं। पक्षियाँ अपनी चोंच को खाने के लिए, शिकार करने के लिए, बच्चों को खाना खिलाने के लिए, खाना इकट्ठा करने में, अपना घर बनाने में, शत्रुओं के साथ युद्ध करने में, पत्थर तोड़ने के लिए, गड्ढे खोदने में, शिकारी करने के लिए उसे यूज करते हैं। और भी पीने में, पकड़ने में, छेदने में या फाड़ने में भी अपना बीक्स यूज करते हैं। चोंच अलग-अलग प्रकार का होता है। पक्षी जिस तरह का खाना खाता है उसी से उसका चोंच निर्भर करता है। जैसे ओल ईगल, उनका घुमावदार चोंच है, डक का चौड़ी चोंच है। और भी याद रखना, पक्षियों का चोंच के अंदर दांत नहीं होता है। अभी मैं बताती हूँ चोंच का प्रकार। अलग पक्षी का अलग-अलग चोंच होता है। जैसे स्पैरो पिजन का क्रैकर टाइप का चोंच होता है जिससे वह कठिन बीज को अच्छे से खा सके। ईगल, हॉक, ओल, उनका तीखा घुमावदार चोंच होता है जिससे वो मांस को फाड़ के खा सके। वुडपीकर का चीसल की तरह चोंच होता है जिससे वो मक्खी अच्छे से खा सके। हमिंग बर्ड, सनबर्ड जैसे पक्षियों का चोंच बहुत बड़ा ट्यूब जैसा होता है। बतख और हंस ऐसे पक्षियों का छलनी की तरह चोंच है जिसमें छोटे-छोटे छेद हैं जिससे वो मड्डी वाटर से कीड़े ढूंढकर खा सकते हैं। हेरॉन्स, पेलिकन्स जैसे पक्षियों के स्पीयर लाइक चोंच होते हैं जो कि उन्हें मछली पकड़ के खाने में सहायक होते हैं। वार्बलर जैसे पक्षियों का पतला तीक्ष्ण ट्वीजर लाइक चोंच होता है बहुत छोटी मक्खी को खाने के लिए। क्रो का मल्टीपर्पज जैसा चोंच होता है जो कि उसे फल खाने में, बीज, कीड़ा खाने में सहायक होता है।
Feet and claws of birds. पक्षियों का अलग अलग प्रकार के पैर और पंजे होते हैं। ये पक्षी को चलने, चढ़ने, खोदने, पकड़ने में मदद करता है। ईगल और हॉक जैसे पक्षियों का कर्व्ड पंजा होता है जो चीज़ों को पकड़ने में मदद करता है। ऐसे पंजे होने से वो अपना शिकार जैसे चूहा, मछली, मुर्गा इसको अच्छे से पकड़कर अपना खान पान पूरा कर सकते हैं। मुर्गा अपनी पंजे से गीली मिट्टी खोदकर उससे कीड़ा पकड़कर खाता है। हंस, बतख जैसे पक्षियों का वेब्ड फीट होता है जो उन्हें पानी में तैरने में मदद करता है। रबीन, क्रो, स्पैरो जैसे पक्षियों का पंजे ऐसे हैं जैसे वो सख्ती से पेड़ की डाली को पकड़ सकें। ऑस्ट्रिच जैसे पक्षी का पंजा चार के बदले तीन है जो उसे जल्दी से दौड़ने में सहायक होता है। पैरोट, वुडपीकर जैसे पक्षियों को डाली पकड़ने में सहायक हो ऐसे पंजे हैं जिससे वो पीछे से नहीं गिर सकते हैं। हेरॉन, क्रेन, फ्लेमिंगो का वेडिंग टाइप का पंजा है जो कीचड़ की जगह या थोड़ा पानी की जगह में अपना पैर बिना गीला किए अच्छे से चल सकते हैं। नेस्टिंग हैबिट्स इन birds. पक्षियों का वास। पक्षियाँ अपने लिए अच्छी जगह ढूंढकर अपने रहने का स्थान या अपने घर बनाते हैं जिसे घोंसला कहते हैं। उनका घोंसला अलग-अलग तरह का होता है। वो किसी घर के छत के ऊपर, बड़े पेड़ के खोल में, खंबे के ऊपर, पुराने मोहल्ले में, झाड़ियों में अपना घर बना देते हैं। वो सिर्फ रहने के लिए घर नहीं बनाते, वो अंडा देने के लिए और अपने बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए घर बनाते हैं। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ नेस्ट, घोंसले का प्रकार। पक्षियाँ अपने लिए अलग-अलग तरह का वास या घोंसला बनाते हैं, जैसे cavity nest. Woodpecker, parrot, bluebird जैसे पक्षी पुराने पेड़ के तने में गुहा घोंसला बनाते हैं। स्पैरो, बुलबुल, हमिंगबर्ड जैसे पक्षी घास, मॉस, लाइकेन को यूज करके अपने लिए कप घोंसला बनाते हैं। क्रो, ईगल, वल्चर और काइट ये सब अपने लिए पेड़ के ऊपरी हिस्से में मंच घोंसला बनाते हैं। बुनकर पक्षी अपने लिए सुंदर और सख्त घोंसला घास और पत्ते से बनाती है। कितना सुंदर है देखो। दर्जी पक्षी कपड़ा, वाल, ऊल, मकड़ी का जाला ये यूज करके अपनी चोंच को नीडल की तरह यूज करके अपने लिए घोंसला बनाती है। ये भी बहुत सुंदर दिखता है। नेक्स्ट है caring of the young ones. पक्षियाँ अपने बच्चों की देखभाल कैसे करते हैं? जब अंडे से बच्चे निकल आते हैं तो उनके माता-पिता उनके देखभाल करते हैं। पेरेंट पक्षी उन्हें खाना देते हैं, उन्हें गर्मी प्रदान करते हैं। शिकारियों से पेरेंट पक्षी अपने बच्चों को रक्षा करते हैं।
जब तक उनका पंख ना हो जाए और वे उड़ना ना सीख जाएं और वे उड़ने से सक्षम ना हो जाए और खुद के लिए खाना ना ढूंढ सकें, तब तक माँ बाप उनका देखभाल करते हैं। बच्चे बड़े होने पर खुद उड़ जाते हैं। Please do a like and share on this video and don't forget to subscribe my channel Neesan's Study Corner. Thanks for watching.